Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की हम वीडियो में अपने बात करेंगे सुपर 50 सीरीज़ के पार्ट 16 के ऊपर। अगर आपने पुराने पार्ट्स को मिस कर दिया है तो उसकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी गई है, जो इससे पहले के 15 पार्ट्स हैं वो आपको उस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप उसको देख सकते हैं। अगर इस सीरीज़ की बात करी जाए तो इस सीरीज़ में मोस्ट एक्सपेक्टेड रिपीटेड क्वेश्चंस होते हैं, टोटल 50 क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट रिपीटेड रहेंगे। तो ये सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम्स के लिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, who was the founder of the newspaper और मैगजीन नेशनल हेराल्ड। नेशनल हेराल्ड जो एक न्यूज़पेपर या मैगजीन रहेगा ये किसके द्वारा फाउंड किया गया था, इस्टेब्लिश किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। तो जवाहरलाल नेहरू जो कि भारत के पहले प्रधानमंत्री रहेंगे, इनके द्वारा नेशनल हेराल्ड जो न्यूज़पेपर है, मैगजीन है, इसको फाउंड किया गया था। Which amendment act gave constitutional recognition to municipalities? तो म्युनिसिपैलिटी को एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन दिया गया था, कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किया गया था, कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू? तो हमारा आंसर हो जाएगा seventy fourth amendment act of 1992। तो 1992 का सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट रहेगा जिसमें कि म्युनिसिपैलिटीज़ को कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किया गया था। What is the full form of S M T P? S M T P की फुल फॉर्म क्या होती है? तो फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो एस एम टी पी की फुल फॉर्म हो जाएगी हमारी simple mail transfer protocol. Simple mail transfer protocol full form होती है एस एम टी पी की। Tamas book is written by whom? Tamas जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा भीष्म सहनी। भीष्म सहनी ऑथर रहेंगे बुक की, जिनका टाइटल रहेगा Tamas. Asian Development Bank was established in which year? Asian Development Bank कौन से साल में इस्टेब्लिश हुआ था? तो जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं उनसे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन ज़रूर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक की अगर बात करी जाए तो ये इस्टेब्लिश कौन से साल में हुआ था? तो आपका आंसर हो जाएगा 1966। 19 दिसंबर 1966 को इसको इस्टेब्लिश किया गया था। अगर आपके प्रेस, अगर इससे, अगर इससे रिलेटेड आपसे कुछ और क्वेश्चन पूछे जाए, जैसे कि इसका आपको हेडक्वार्टर पूछ लिया जाए, तो आपको याद रखना है कि मनीला फिलीपींस में हेडक्वार्टर है एशियन डेवलपमेंट बैंक का। इसकी मेंबर कंट्री 68 रहेंगी, ये आपको ध्यान रखना है। अगर इसके आपसे प्रेसिडेंट पूछ लिए जाए तो मसात्सुकु आसाकावा इसके करंट टाइम में प्रेसिडेंट रहेंगे।
Sambhar salt lake is located in which state of India? Sambhar salt lake, आप सॉल्ट से ही जान सकते हैं कि एक खारे पानी का लेक रहेगा। तो सांभर सॉल्ट लेक कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान स्टेट में लोकेटेड है आपका सांभर सॉल्ट लेक। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले STATIC GK की एक टॉपिक वाइज ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है, जो कि सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ये टॉपिक्स आपको प्रोवाइड कराए गए हैं इस ई बुक में। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। ये हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। Which tissue is responsible to store fat in human body? तो हमारी बॉडी में जो फैट को स्टोर किया जाता है वो कौन से टिश्यू उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एडिपोज टिश्यू। एडिपोज टिश्यू जो होता है हमारी ह्यूमन बॉडी का एक टिश्यू रहेगा जो रेस्पॉन्सिबल होता है स्टोर करने के लिए फैट को। जो हमारी बॉडी में फैट होता है उसको स्टोर किया जाता है एडिपोज टिश्यू के द्वारा। प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, जिसको कि पीएमएसएसवाई योजना भी बोला जा सकता है, was started in which year? तो प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना कब स्टार्ट करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2003। 2003 में प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना को लॉन्च किया गया था। What is the chemical formula of baking soda? Baking soda का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? बेसिक क्वेश्चन रहेगा, हमारा आंसर हो जाएगा N A H C O three. N A H C O three chemical formula होता है बेकिंग सोडा का। Capital of India was shifted from Kolkata to Delhi in which year? तो इंडिया की जो कैपिटल थी उसको कोलकाता से बदलकर दिल्ली कर दिया गया था कौन से साल में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1911। 1911 में कोलकाता से बदलकर दिल्ली कैपिटल कर दी गई थी इंडिया की। इस क्वेश्चन को डायरेक्ट भी आपसे पूछा जाता है कि दिल्ली इंडिया की कैपिटल कब बनी थी, तो आपका आंसर हो जाएगा 1911। नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको कि नाटो के नाम से जाना जाता है, was established in which year? तो काफ़ी ज़्यादा चर्चित चल रहा है नाटो ऑर्गेनाइजेशन रशिया यूक्रेन की युद्ध की वजह से। तो नाटो से रिलेटेड आपको क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो नाटो की फुल फॉर्म होती है नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन। अगर इसकी बात करी जाए तो ये कब स्टैब्लिश किया गया था, तो हमारा आंसर हो जाएगा 4 अप्रैल 1949। 4 अप्रैल 1949 को स्टैब्लिश किया गया था नेशनल अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन को। Who can call a joint sitting of both the houses of parliament? तो पार्लियामेंट के जो दोनों हाउसेज होते हैं, अगर उनकी जॉइंट सिटिंग बुलानी होती है, लोकसभा और राज्यसभा की जॉइंट सिटिंग होती है, तो उसके लिए कौन कॉल करता है, कौन बुला सकता है उसको? तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रेसिडेंट। तो प्रेसिडेंट के पास पावर होती है जॉइंट सिटिंग के लिए, जॉइंट सिटिंग कराने के लिए दोनों हाउसेस की।
Who was the first speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के पहले स्पीकर कौन थे? तो लोकसभा के अभी करंट टाइम में सेवनटीन्थ स्पीकर चल रहे हैं, सेवनटीन नंबर का एडिशन चल रहा है। तो सेवनटीन्थ लोकसभा स्पीकर कौन है? तो ओम बिरला भी करंट टाइम में लोकसभा के स्पीकर रहेंगे। पहले स्पीकर कौन थे? तो पहले स्पीकर थे जीवी मावलंकर। जीवी मावलंकर फर्स्ट स्पीकर रहेंगे लोकसभा के। Which instrument is use to measure very low temperature? बहुत ज़्यादा कम टेम्परेचर को नापने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा क्रायोमीटर। क्रायोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी मदद से काफ़ी ज़्यादा लो टेम्परेचर को नापा जाता है। अगर वेरी हाई टेम्परेचर आपसे पूछा जाए तो आपका आंसर हो जाएगा पायरोमीटर। पायरोमीटर हाई टेम्परेचर के लिए होता है, नॉर्मल टेम्परेचर के लिए थर्मामीटर होता है और लो टेम्परेचर के लिए क्रायोमीटर होता है। Who is the author of the book Defending India? Defending India जो बुक है ये इसके ऑथर कौन है, किसके द्वारा इस बुक को लिखा गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जसवंत सिंह। जसवंत सिंह इस बुक के ऑथर रहेंगे, जिनको कि पद्म भूषण और पद्मश्री अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। इनके द्वारा बुक को लिखा गया है Defending India. Which organelle is called kitchen of the cell? Kitchen of the cell किस ऑर्गेनेल को कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट जो होता है इसको किचन ऑफ द सेल के नाम से भी जाना जाता है। SI unit of power of lens, power of lens की एसआई यूनिट क्या होती है? तो हमारा आंसर है डायप्टर। डायप्टर जो होती है ये एसआई यूनिट होती है पावर ऑफ लेंस की। तो एसआई यूनिट से रिलेटेड आपको क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। इसकी एक सेपरेट वीडियो है, आपको चैनल पे मिल जाएगी, जिसमें सारी एसआई यूनिट्स कवर करी गई हैं। First case of corona virus in India came from which state of India? तो इसमें काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन होता है आपका केरला और कर्नाटका में। तो पहला जो कोरोना वायरस का केस आया था इंडिया के अंदर वो कौन सी स्टेट में आया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। केरला स्टेट में सबसे पहला केस आया था आपका कोरोना वायरस का। What is the approx melting point of tungsten? Tungsten क्या होता है? जो इलेक्ट्रिक बल्ब्स होते हैं उसमें जो फिलामेंट होता है वो होता है टंगस्टन का। तो टंगस्टन जो होता है वो हीट हो जाता है लेकिन फिर भी वो पिघलता नहीं है, तो उसका मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी हाई होता है। तो टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो अप्रोक्सीमेटली कितना होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 3500 डिग्री सेल्सियस। तो काफ़ी ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट होता है आपका टंगस्टन का, 3500 डिग्री सेल्सियस तक हीट करना पड़ेगा आपको टंगस्टन को पिघलाने के लिए। Who among the following is known as parrot of India? तो पैरट ऑफ इंडिया के नाम से इनमें से किसको जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमीर खुसरो। अमीर खुसरो जो है इनको पैरट ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है।
Name the thinnest bone of human body. तो ह्यूमन बॉडी की सबसे पतली जो बिल्कुल थिनेस्ट बोन है वो कौन सी बोन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फिबुला। फिबुला जो है ये थिनोस्ट, थिनेस्ट बोन है हमारी ह्यूमन बॉडी की। फिबुला और स्टेप्स में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है। स्टेप्स जो है ये स्मॉलेस्ट बोन है आपकी, लाइटेस्ट और स्मॉलेस्ट बोन अगर आपसे पूछी जाए तो वो हो जाती है स्टेप्स। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे लंबी लार्जेस्ट बोन कौन सी है ह्यूमन बॉडी की, तो थाई बोन होती है। थाई बोन का आपको नाम आपको अगर याद है तो आप हमको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताएं। इन क्वेश्चंस को हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं। आपसे ईयर में पूछा जाता है ह्यूमन ईयर में कितनी बोन्स प्रेजेंट होती हैं, तो एक ईयर, ईयर में आपकी तीन बोन्स प्रेजेंट होती हैं। कौन कौन सी बोन्स? तो स्टेप्स, मेलस और इनकस, ये तीन बोन होती हैं जो कि हमारे एक कान में प्रेजेंट होती हैं। और फिबुला जो होगी ये थिनेस्ट बोन हो जाएगी, आपको ध्यान रखना है। Indian Institute of Plantation Management is located in, तो IIPM Indian Institute of Plantation Management कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बेंगलोर। बेंगलोर जो कि कैपिटल है आपकी कर्नाटका की, वहाँ पे हेडक्वार्टर रहेगा, वहाँ पे लोकेटेड है Indian Institute of Plantation Management. Ukai dam is located in which state of India? तो उकई डैम इंडिया की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात। गुजरात जो स्टेट है इंडिया की वहां पे लोकेटेड है Ukai dam. What is the real name of Gautam Buddha? Gautam Buddha का असली नाम क्या था? तो हमारा आंसर हो जाएगा सिद्धार्थ। सिद्धार्थ गौ-, सिद्धार्थ गौतम असली नाम था गौतम बुद्ध का। World Peace Day is observed every year on, हर साल वर्ल्ड पीस डे को ऑब्जर्व किया जाता है कौन सी डेट को? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1 जनवरी। तो सबसे पहला जो दिन होता है 1 जनवरी का जो दिन रहेगा उस दिन को वर्ल्ड पीस डे के रूप में मनाया जाता है। Nongkrem is the folk dance of which state? Nongkrem एक फोक डांस है इंडिया की कौन सी स्टेट का? तो हमारा आंसर हो जाएगा मेघालय। मेघालय स्टेट का एक फोक डांस है, इंपॉर्टेंट रहता है, आपसे एग्जाम में अक्सर देखने को मिलता है। तो नोंगक्रम आपका मेघालय स्टेट से रिलेटेड हो जाएगा। In which year were the first three universities Calcutta University, Madras University and Bombay University established in India? तो एक साल में इन तीनों यूनिवर्सिटी को, जो पहली तीन यूनिवर्सिटी हैं इंडिया की, कैलकाटा यूनिवर्सिटी, मद्रास यूनिवर्सिटी और बॉम्बे यूनिवर्सिटी, इनको स्टैब्लिश किया गया था कौन से साल में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1857। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम्स के लिए 1857 में आपके तीन यूनिवर्सिटीज को स्टैब्लिश किया गया था, कैलकाटा, मद्रास और Bombay. Who among the who among is the prime minister of Bhutan? Bhutan country के करंट टाइम में प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Lotay Tshering. Lotay Tshering current time में प्राइम मिनिस्टर रहेंगे भूटान कंट्री के।
Which of the following is the most important role played by ribosomes in the cell? तो बेसिक क्वेश्चन हो जाता है, राइबोसोम्स जो होते हैं उनका जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है, उनका रोल क्या होता है सबसे इंपॉर्टेंट? तो हमारा आंसर हो जाएगा सिंथेसाइज ऑफ प्रोटीन। तो प्रोटीन को सिंथेसाइज करना ही मेन रोल होता है आपका राइबोसोम्स का सेल के अंदर। Where is the Hambantota port located in the following? Hambantota port काफ़ी फेमस रहता है, पीछे काफ़ी चर्चित रहा था, आपने नाम ज़रूर सुना होगा। तो ये कहाँ पे लोकेटेड है, कौन सी कंट्री में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा श्रीलंका। श्रीलंका कंट्री का एक पोर्ट रहेगा हम्बनटोटा पोर्ट, और ये पोर्ट पीछे काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहा था जब श्रीलंका और इंडिया के बीच में कुछ क्लैशेज हुए थे, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहा था Hambantota port. Which channel separates Minicoy and Maldives island? तो मिनिकॉय और मालदीव्स आइलैंड को कौन सा चैनल सेपरेट करता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 8 डिग्री चैनल। अब आप लोग कहेंगे कि 8 डिग्री चैनल जो होता है तो लक्षद्वीप आइलैंड को और मालदीव्स को सेपरेट करता है, तो मिनिकॉय जो आइलैंड है ये लक्षद्वीप आइलैंड का ही एक आइलैंड रहेगा जिसको कि सेपरेट किया जाता है मालदीव्स के द्वारा 8 डिग्री चैनल में। अगर आपसे 9 डिग्री चैनल पूछा जाए तो मिनिकॉय आइलैंड को और जो बाकी आइलैंड्स हैं लक्षद्वीप आइलैंड के, इन दोनों को सेपरेट करता है mini 9 degree channel. Who introduced the price control system? Price control system को किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी खिलजी वंश के एक रूलर रहेंगे, तो इनके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था प्राइस कंट्रोल सिस्टम को। Simlipal National Park is located in which state of India? Simlipal National Park India की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा स्टेट रहेगी इंडिया की, जहां पे आपको मिलेगा Simlipal National Park. Where is the headquarter of SIDBI located? SIDBI की फुल फॉर्म हो जाएगी Small Industrial Bank of India. SIDBI का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लखनऊ। लखनऊ में हेडक्वार्टर है आपका सिडबी का, और लखनऊ जो रहेगी ये कैपिटल हो जाएगी आपकी इंडिया की सबसे बड़ी पॉपुलेशन में स्टेट कौन सी रहेगी? तो उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश स्टेट का कैपिटल लखनऊ में आपका हेडक्वार्टर है सिडबी ऑर्गेनाइजेशन का। सिडबी की फुल फॉर्म आपने देख ली, Small Industrial Development Bank of India, इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। अगर सिडबी की बात करी जाए तो इसको फाउंड कब किया गया था? तो इसको फाउंड किया गया था 2 अप्रैल 1990 में, ये आपको ध्यान रखना है। और इसके करंट टाइम में चेयरमैन और एमडी आपको ज़रूर पता होनी चाहिए, एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो शिवा सुब्रमण्यम रामन इनके इसके करंट टाइम में चेयरमैन और एमडी रहेंगे।
Where is Mahavir Harina Vanasthali National Park located? Mahavir Harina Vanasthali National Park कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तेलंगाना। तेलंगाना जो कि स्टेट फॉर्म हुई थी 2014 में, वहां पे लोकेटेड है आपका Mahavir Harina Vanasthali National Park. Which of the following is known as black gold? तो ब्लैक गोल्ड के नाम से इनमें से किसको जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पेट्रोलियम। तो पेट्रोलियम जो होता है इसको ब्लैक गोल्ड के नाम से जाना जाता है। पेट्रोलियम की डिमांड जो होती है ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर पेट्रोल की प्राइस बढ़ते हैं, पेट्रोलियम के अगर प्राइस बढ़ जाते हैं, नेचुरल गैसेस के अगर प्राइस बढ़ते हैं, तो उससे एक काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है पूरी कंट्री के ऊपर। जो भी चीज़ें होती हैं हर चीज़ महंगी हो जाती है। तो आपको पता है रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है, तो उसके बीच में जो पेट्रोल है उसका पर बैरल का जो प्राइस है वो काफ़ी बढ़ गया है, जिसकी वजह से आपको आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा महंगाई देखने को मिलेगी। पेट्रोल के प्राइजेस भी बढ़ेंगे और भी ट्रांसपोर्ट की जो चीज़ें होती हैं उनके भी प्राइस आपको बढ़ते हुए दिखेंगे, क्योंकि जो पेट्रोल है उसको ब्लैक गोल्ड बोला जाता है, उसके प्राइस जो है वो लगातार बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, India has conducted a joint army exercise Mitra Shakti 2021 with which country? 2021 की एक एक्सरसाइज रहेगी। इंडिया ने किस कंट्री के साथ मिलके मित्र शक्ति 2021 एक्सरसाइज को कंडक्ट किया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा श्रीलंका। तो इंडिया और श्रीलंका के बीच की एक एक्सरसाइज है Mitra Shakti 21। What is the full form of radar? Radar की फुल फॉर्म क्या होती है? तो आपका आंसर हो जाएगा radio detecting and ranging. Radio detecting and ranging जो होती है ये फुल फॉर्म होती है रडार की। What was the growth rate of the Indian economy in the first quarter of the 2021-22? तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहा था। जो पहले क्वार्टर के रिजल्ट आए थे वो काफ़ी चौंकाने वाले थे। एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली थी आपको इंडियन इकोनॉमी में। तो वो कितने परसेंट की ग्रोथ थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 20.1% का ग्रोथ रेट देखने को मिला था इंडियन इकोनॉमी में फर्स्ट क्वार्टर में। Which of the following is the largest landlocked country in Asia? तो एशिया की सबसे बड़ी लैंडलॉक्ड कंट्री कौन सी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कजाकिस्तान। कजाकिस्तान आपकी एशिया की सबसे बड़ी लैंडलॉक्ड कंट्री रहेगी। और अगर हम पूरी वर्ल्ड की बात करें कि दुनिया की सबसे बड़ी लैंडलॉक कंट्री कौन सी है, तो उसका भी आपका आंसर हो जाएगा कजाकिस्तान। अगर आपसे सबसे छोटी कंट्री पूछी जाए कि सबसे छोटी कंट्री कौन सी है, लैंडलॉक्ड कंट्री है जो कि, वो हो जाएगा आपका answer Vatican City.
Which plateau lies between the Aravalli and the Vindhyan ranges? तो अरावली रेंज आपको पता है सबसे ओल्डेस्ट रेंज है इंडिया की। तो अरावली रेंजेस और विंध्या रेंजेस के बीच में एक प्लेटू होता है, प्लेटू आता है, तो उस प्लेटू का क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मालवा प्लेटू। मालवा प्लेटू जो है ये एक प्लेटू रहेगा जो कि लाई करता है अरावली रेंजेस और विंध्या रेंजेस के बीच में। Who built the Konark Sun Temple located in Orissa state? तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन एक ये पूछा जाता है कि ये कौन सी स्टेट में है, तो आपका आंसर हो गया उड़ीसा। उड़ीसा स्टेट में आपका लोकेटेड है कोणार्क सन टेम्पल। अब कोणार्क सन टेम्पल किसके द्वारा बनवाया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा नरसिम्हा देव वर्मन। नरसिम्हा देव वर्मन के नरसिम्हा देव वर्मन के द्वारा नींव रखी गई थी, इनके द्वारा बनवाया गया था कोणार्क सन टेम्पल को, जो कि लोकेटेड है उड़ीसा स्टेट में। When was the Human Rights Commission established in India? Human Rights Commission India के अंदर कब एस्टेब्लिश हुआ था? तो हमारा आंसर है 12 अक्टूबर 1993। 12 अक्टूबर 1993 को ह्यूमन राइट्स कमीशन को एस्टेब्लिश किया गया था इंडिया में। Which of the following acts given legal status to Lok Adalat? तो लोक अदालत को एक लीगल स्टेटस कौन से एक्ट के थ्रू मिला था? तो हमारा आंसर हो जाएगा Legal Services Authority Act of 1987। तो लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट जो लाया गया था 1987 में, उसके द्वारा लोक अदालत को एक लीगल स्टेटस मिल गया था। Which North American country was recently declared malaria free by the WHO, World Health Organization? तो इसमें एक कंडीशन होती है, जो मलेरिया फ्री कोई कंट्री को डिक्लेयर करना होता है तो उसमें पीछे तीन साल के अंदर एक भी केस नहीं आना चाहिए मलेरिया का, जब भी जाके डब्ल्यू एच ओ उस कंट्री को मलेरिया फ्री घोषित करता है। तो इससे पहले हम क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं कि चाइना जो है उसको भी डब्ल्यू एच ओ के द्वारा malaria free malaria free declare कर दिया गया था। अब यहाँ पे एक नॉर्थ अमेरिकन कंट्री रहेगी जिसको डिक्लेयर किया गया था, और ये क्वेश्चन भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा एल सल्वाडोर। एल सल्वाडोर एक नॉर्थ अमेरिकन कंट्री रहेगी जिसको कि मलेरिया फ्री डिक्लेयर कर दिया गया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। Who discovered the nucleus? Nucleus की खोज किसके द्वारा करी गई थी? तो हमारा आंसर है रॉबर्ट ब्राउन। रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा खोज करी गई थी आपकी न्यूक्लियस की। Which of the following is not a green house gas? इनमें से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो carbon dioxide green house gas होती है, मीथेन भी होती है और नाइट्रस ऑक्साइड भी होती है। तो आपका आंसर हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस नहीं होती है।
Rajendra Prasad the first president of India was from which state? तो राजेंद्र प्रसाद जो कि पहले प्रेसिडेंट थे इंडिया के, ये कौन सी स्टेट से आते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा बिहार। बिहार स्टेट से थे राजेंद्र प्रसाद। अगर आपसे पूछा जाए कि अभी करंट टाइम में जो प्रेसिडेंट हैं इंडिया के रामनाथ कोविंद, वो कौन सी स्टेट के प्रेसिडेंट बनने से पहले गवर्नर थे? तो वो भी बिहार स्टेट के गवर्नर थे इंडिया के प्रेसिडेंट बनने से पहले। Who repealed the Vernacular Press Act of 1878? तो 1878 में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को पास किया गया था, उसको किसके द्वारा हटा दिया गया, रिपील किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन के द्वारा रिपील किया गया था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट ऑफ 1850, 1878 को। 1878 की अगर बात करी जाए तो इस टाइम पे लॉर्ड लिटन हेड थे, तो लॉर्ड लिटन के टाइम पे, शासन के टाइम में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को लाया गया था। World water day is observed on, world water day हर साल कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 22 मार्च। 22 मार्च को हर साल हम ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड वाटर डे के रूप में। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे आपको एग्जाम से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलेंगी। इसके अलावा हमारी चार ई बुक्स हैं जो कि आपके एग्जाम्स में जिनसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। चारों ई बुक्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप उनको बाय कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।